हेलो एवरीवन वेलकॉम अगेन टू लंगरे दितीमन हम लोग कर रहे हैं क्लास 6 के कुशन आंसर जिसमें हमने चैप्टर नमबर 7 के कुशन आंसर स्टार्ट किये थे 56 कुशन हमने कंप्लीट कर लिये थे चैप्टर आपका जल संसाधन एवं संदक्षन गहा है और आज आपका ये चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा देखिए आपके जो 6 क्लास है उसमें कुछ चैप्टर ऐसे हैं जो की बहुत ही छोटे हैं उनसे कम ही प्रशन निकल कर आए हैं अब ये जो चैप्टर है जल संसाधन एवं संदक्षन मोस्ट इंपोर्टेंट चैप्टर है और यहां से प्रशन जो है वो हर बार पूचा ही जाता है नदियों से संबंदित पर्योजनाओं से संबंदित और ये चैप्टर जो है थोड़ा सा बड़ा भी बना है उसमें बह तो उसके आगे का हम पढ़ते हैं, question answer solve करने की कोशिश करते हैं, आप लोगों ने chapter पढ़ लिया है, और जिसको मैं बार-बार बोलती हूं, chapter पढ़िए और उसके बाद यहां पर answer लगाईए, जवाई बांध कहां इस्तित है, जवाई बांध जिस पर जवाई परियोजना इस तो यह बांध इस्तित है पाली जिले में, ठीक है, याद रखना है इस पर जवाई परियोजना इस्तित है, सोम कमला अंबा परियोजना का संबंद किस जिले से है, तो सोम कमला अंबा परियोजना का संबंद है डुंगरपुर जिले से, और यह परियोजना सोम नदी पर इस तो ये चोटी-चोटी परियोजना हैं, इनको याद रखिएगा, exam में, पूछ ली जाएंगी, जाखम परियोजना का संबंध है, जाखम नदी से, जो कहां है, प्रतापगर जिले में, तो यहां देखिए, दो कुश्चन बनते हैं, जाखम परियोजना कौन सी नदी पर, परागत जल्श्रोत कौन कौन से हैं, कुआ है, बावरी है, जोहर है, टांका है और खडीन है, तो जब हम जोग्रफी पढ़ेंगे, तो वहां हम जानेंगे कि यह जोहर क्या होता है, टांका क्या होता है, खंडीन क्या होता है, तो जो राजिस्तान के स्टूडेंट हैं, उन इनमें से परमपरागत जल्श्रोत कौन सा नहीं है। तो वहाँ पर एक कोई और नाम दे दिया जाएगा और आपसे पूछ लिया जाएगा। तो कुवा, भावडी, जोहर, टांका, खडीन ये सब क्या हैं? परमपरागत जल्श्रोत हैं। अगला देखिए गोवडन सागर और रंग सागर जिल किस जिले में इस्तित हैं। गोमती नदी पर बांध बनाकर किस जिल का निर्वान किया गया था? गोमती नदी पर बांध बनाकर किस जील का निर्मान किया गया था? तो देखिए, जैसम्मज जील का निर्मान किया गया था. नेक्स्ट कुश्यन देखिए, जैसम्मज जील का निर्मान किस ने करवाया था? तो नाम से ही सपस्ट है कि जैसम्मज जील का निर्मान करवाया था 1687 से 1691 इस्वी में गोमती नदी पर. तो यह है विस्व की सबसे बड़ी निर्मित जील है मीठे पानी की. ठीक है? मानव नि जील, जोकी विस्व में सबसे बड़ी मानव निर्मित मीठे पानी की जील है. जोदपुर की प्रमुख जीलें कौन सी है? जोदपुर की जीलें हैं बाल सम्मज जील, कायलाना जील और उम्मेद सागर जील. अगला दिखिए, जैसल मेर में इस्तिद जील का क्या नाम है? ज राजिस्थान के किस जिले में इस्तित है। राजिस्थान के किस जिले में इस्तित है। राजिस्थान के किस जिले में इस्तित है। जो कुवा बना दिया जाता है उसमें इखटा कर लिया जाता है। और वहीं वाटर हर्वेस्टिंग जो टेक्निक है वो क्या होती है। इसमें वर्षा का जो वेस्ट पानी जो बह रहा होता है उसको क्या कर लिया जाता है। वहाँ पर कुवे में इखटा करते हैं और यहाँ वाटर हर्वेस्टिंग में भूमिगत कर लिया जाता है। वाटर हर्वेस्टिंग से क्या अभिप्राय है। वर्षा का जो वेस्ट पानी होता है उसको क्या करते हैं भूमिगत करके इखटा कर लेते हैं। तो चलिए यह chapter होता है आपका complete मिलते हैं next video में, thank you.